हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको ZIG ZAG PICTURES बनाना सिखाऊँगी। यहाँ पर हम दो फोटोग्राफ्स को मर्ज करते हैं। अगर मैं उसे एक तरफ टर्न करती हूँ तो देखिए मुझे एक फ़ोटो नज़र आती है, और जब मैं उसे दूसरी तरफ टर्न करती हूँ तो दूसरी फ़ोटोग्राफ हमें नज़र आती है। तो आइए बनाते हैं ये असाइनमेंट। ZIG ZAG PICTURES बनाने के लिए हमें चाहिए दो photograph six by four inch की, फेविकॉल, एक स्केल, ड्राइंग पेपर और ये एक थिक पेपर है जिसके ऊपर मैं लास्ट में अपना ZIG ZAG पिक्चर को चिपकाने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको अपने इन फोटोग्राफ्स के ऊपर स्केल रखना है और हाफ हाफ इंच पर मार्किंग करनी है। इस तरह से आप ये मार्किंग ऊपर की तरफ भी करेंगे और नीचे की तरफ भी करेंगे और उसके बाद उनको आपस में ज्वाइन कर देंगे। दोनों फोटोग्राफ्स में लाइन बनाने के बाद अब हम इसमें नंबरिंग करेंगे। तो पहले हम चेक करेंगे फ्रंट कौन सा है, यहाँ से स्टार्ट होता है, ठीक है। हम इसे नंबर देंगे one A, this is one B, one C. In the same way ये जो मेरा फोटोग्राफ है इसका स्टार्टिंग पॉइंट ये है, इसको मैं नंबर दूंगी two A, two B, two C. इस तरह से आपको पूरी लाइंस को नंबर दे देना है। अब ये जो मेरा ड्राइंग पेज है इसको मैं हाफ फोल्ड करूंगी इस तरह से, और हाफ फोल्ड करने के बाद मैं इस पेपर को कट करूंगी। कट करने के बाद मैं इन दोनों को इस तरह से पेस्ट करके एक लॉन्ग स्ट्रिप बना लूँगी। अब इस लॉन्ग स्ट्रिप में मैं मार्किंग करूंगी। हमारी एक फ़ोटोग्राफ में ट्वेल्व स्ट्रिप्स हैं, तो दो फोटोग्राफ मिला के हो जाती हैं टोटल ट्वेंटी फोर स्ट्रिप्स। तो यहाँ पे हम ट्वेंटी फोर स्ट्रिप्स के लिए मार्किंग करेंगे, दोनों तरफ मार्किंग करेंगे और फिर हम उसे ज्वाइन कर देंगे।
यहाँ पर मैंने टोटल 26 स्ट्रिप्स ली है। 24 हमें फ़ोटोग्राफ्स के लिए चाहिए और दो स्ट्रिप हम मैंने एक्स्ट्रा रखी है। इसे जब हम थिक पेपर के ऊपर पेस्ट करेंगे तब हमें उनकी ज़रूरत होगी। जो भी एक्स्ट्रा पेपर है आप उसे काट दीजिए। उसके बाद अब हम इसे ZIG ZAG फोल्ड करना शुरू करेंगे। सबसे पहले हम स्केल की हेल्प से इसको फोल्ड करेंगे, ठीक है। जो नेक्स्ट साइड आपको फोल्ड करना है वो आपको बैक साइड फोल्ड करना है। इस तरह से इस लाइन को अलाइन करते हुए फोल्ड करिए, ठीक है। ये नीचे की तरफ है, ये ऊपर की तरफ है, तो उसके बाद जो नेक्स्ट वाला बनेगा वो फिर से नीचे की तरफ बनेगा, ओके। Then फिर से हम जो नेक्स्ट बनाएंगे उसे ऊपर की तरफ कर लेंगे और इसी तरह से हमें ये पूरी 26 स्ट्रिप्स को ZIG ZAG पैटर्न में फोल्ड कर लेना है। ये मेरा ZIG ZAG पेपर अब रेडी हो चुका है। मैं इसके दोनों एंड पॉइंट्स पे क्रॉस लगा रही हूँ क्योंकि हम इन दोनों पर कुछ भी नहीं चिपकाएंगे। अब हम सबसे पहले ये वाला फ़ोटो लेंगे, ठीक है। इसमें जो वन ए लिखा हुआ है हम उस स्ट्रिप को कट करेंगे और दूसरे फोटोग्राफ की जो टू ए स्ट्रिप है उसको कट करेंगे। ध्यान से कट कीजिएगा, आप इसके लिए कटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब मैं इस वन ए जो स्ट्रिप है उसको यहाँ सबसे पहले चिपकाऊंगी। इसको एक, मेरा पेपर थोड़ा लंबा है तो मैं सिर्फ इसको टॉप से अलाइन करूँगी और ये जो टू ए स्ट्रिप है मैं उसको नेक्स्ट साइड पर इस तरह से चिपकाऊंगी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पेपर पे हम बी नंबर का one B then two B. अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है तो आप इसमें नंबरिंग भी कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर लिख रही हूँ वन ए, यहाँ पे two A, next one B that's two B, उसके बाद वन सी टू सी। इस तरह से आप अपने पेपर पे नंबरिंग कर लीजिए और जो जो स्ट्रिप का नंबर जहाँ पर आ रहा है उसे आप वहाँ चिपकाते जाइए।
ये जो नीचे एक्स्ट्रा पेपर है, इसे हम कट कर देंगे और स्ट्रिप्स पेस्ट करने के बाद आप इस तरह से अपने फोल्ड को चेक करिएगा कि वो इजीली फोल्ड हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है? इसके बाद अब हम इसे थिक पेपर के ऊपर पेस्ट करेंगे। इस थिक पेपर को भी मैंने स्ट्रिप के लेंथ के हिसाब से कट कर दिया है। अब हम इसको यहाँ पर पेस्ट करेंगे। पहले हम इसको अलाइन करके देखेंगे। देखिए, इस तरह से ये लास्ट स्ट्रिप आपको यहाँ पर पेस्ट करनी है। ये पीछे की तरफ़ में हम यहाँ पर फेविकॉल लगाएँगे और इसको सेट करके पेस्ट करते जाएँगे। ये मैं इसे टर्न करूँगी। उसके बाद ये सबसे पहली स्ट्रिप को मैं इस तरह से इसको अलाइन करते हुए ऐसे पेस्ट कर दूँगी। पेस्ट करने के बाद इसको थोड़ा सा एंगल बनाकर पेस्ट करूँगी। आपको ध्यान रखना है कि इन सभी फोटोग्राफ्स का जो ZIG ZAG एंगल है वो सेम रहे। ये थोड़ा सा थिक है, इसलिए आपको थोड़ा सा इसको प्रेस करके रखना पड़ेगा। और इस तरह से धीरे धीरे आप अपने ZIG ZAG को सेट करते जाइए और उसे प्रेस करते जाइए तो वो फेविकॉल जो हमने पीछे एजेस पे लगाया था वो इजीली पेस्ट हो जाएगा। ये देखिए मेरा ZIG ZAG पिक्चर रेडी है। अगर मैं इस तरह से देखूँगी तो मुझे एक फ़ोटोग्राफ नज़र आएगी और मैं इस तरफ़ से देखूँगी तो ये मुझे दूसरा फ़ोटोग्राफ नज़र आएगा। I hope you all will enjoy this assignment.